हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। Welcome back to IITian Trader. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेसिक टू एडवांस ट्रेडिंग का एपिसोड नंबर छठवां। और आज के इस एपिसोड में मैं आपको बताने जा रहा हूं कैसे आप चार्ट के अंदर लेवल्स ड्रॉ कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप रोज़ मेरी प्री मार्केट वीडियो को देखते होगे तो मैं आपको एक पर्टिकुलर लेवल देता हूं कि मार्केट में यहाँ से बाइंग आ सकता है या यहाँ से सेलिंग आ सकता है। एज अ बिगनर पहले मैं क्या करता था पता है आपको, पहले मैं ना पचासों अलग-अलग तरीके की स्ट्रेटजीज फॉलो करता था, अलग-अलग तरीके के इंडिकेटर लगाता था। जब मुझे ये पता चला कि यार मार्केट का जो बिहेवियर है वो तो बायर और सेलर देख रहा है, बायर है या तो यहाँ पर सेलर है, वो ट्राई कर रहा है कि मार्केट को पुश करना है या डाउन करना है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, मार्केट के अंदर जो लेवल्स बने हुए हैं उस पर कितना ओआई बैठा हुआ है या मार्केट के अंदर कितना रेजिस्टेंस है, सपोर्ट है, तो ये सारी चीज़ें ही तो मार्केट में काम देगी। एग्जाम्पल के तौर पे आज की ये एपिसोड आपका दिल दहला न दे तो कहिएगा, और आपको इतना नॉलेज मैं आपके दिमाग में डाल दूंगा कि आप अपने आप को रोक नहीं पाओगे एक कमेंट और एक लाइक देने के लिए। चलिए चैलेंज करता हूं, बिना कमेंट किए चले जाना तो बताना। स्टार्टिंग से स्टार्ट करूंगा, लेकिन सबसे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक कंप्लीटली पांचों वीडियो नहीं देखी है जो हमारा complete trading basic to advance वाला है ना, आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो। मैं पूरे दिल से आपको पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा हूँ। अगर आपके पास एक रुपया भी नहीं है तब भी आप धीरे-धीरे इस चैनल से बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हो। बस आप विश्वास रखो, ट्रस्ट रखो, कमेंट और लाइक करते रहो। पहला है बिगिनर ट्रेड कैसे करें, दूसरा प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग सेटअप दिया था मैंने, टेन पॉइंट जो आपको हमेशा याद रखना है अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो। उसके बाद डेली प्रॉफिट बनाने का इंट्राडे सेटअप दिया था और रिस्क रिवार्ड मेंटेन करने के बारे में बताया था। तो यहां तक मैंने आपको एक बेसिक कंजेशन दे दिया है कि ट्रेडिंग को कैसे करेंगे। अब मैं आज आपको ले जाऊंगा एक नई दुनिया में, लेकिन उसके पहले अगर आपको कोई भी अन्य जानकारी चाहिए तो आप हमेशा W W dot I I T N trader dot in पर ही रेफर करो। कमेंट वगैरह में या Telegram पर मैसेज करने से आप फ्रॉड का शिकार हो सकते हो। आइए सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि इंपॉर्टेंस ऑफ लेवल्स क्या होता है, इसको समझिए। वीडियो थोड़ी लंबी है, प्यार से देखिएगा, समय निकाल के देखिएगा। तो अगर मैं इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रेडिंग के बारे में बात करूं तो सबसे पहले एक कोई भी चार्ट अगर चलता है, ठीक है, तो चार्ट के अंदर वहां कहां से मार्केट यहां पर गिर रहा है, यहां कहां पर मार्केट के अंदर सेल ऑफ आ रहा है या मार्केट के अंदर कहां पर बाइंग आ रही है, इसको डिसाइड करने के लिए दोस्तों हमें यहां पर एक कॉन्सेप्ट चाहिए होता है, कॉन्सेप्ट ऑफ स्मार्ट मनी। अब ये स्मार्ट मनी क्या है? स्मार्ट मनी का कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है। जैसे मान लो कि आपके पास एक छोटा सा दुकान है, ठीक है, सपोज करो आपके पास एक छोटा सा दुकान है, उस दुकान में आप क्या कर रहे हो, आप प्याज बेच रहे हो, ठीक है, प्याज बेच रहे हो, और आपको पता है कि यार मार्केट के अंदर इस बार मानसून अच्छा नहीं है, कुछ चीज़ें ख़राब हो गई, तो आप क्या करोगे, आप लोगों को दिखाओगे कि भैया मार्केट के अंदर प्याज की कमी हो रही है। तो मार्केट के अंदर प्याज की कमी बना कौन रहा है, आप बना रहे हो। क्यों? क्योंकि आप स्मार्ट हो, आपको लग रहा है कि मार्केट के अंदर यार मुझे कमाना है, लेकिन अगर मैं ऐसे ही प्याज देता रहूँगा तो मैं क्या करूँगा। आपने प्याज को क्या किया, एक यहाँ पर सॉर्टिंग क्रिएट किया कि मार्केट के अंदर आपने लोगों को रिझाया कि भैया प्याज नहीं है, प्याज नहीं है, प्याज नहीं है, प्याज नहीं है, और आपने प्याज खूब सारा स्टोर करके, अब जब मार्केट के अंदर लोग दूसरे जगह से प्याज खरीद के आ चुके हैं और प्याज सच में ख़त्म हो गया, मानसून का इफेक्ट आया, अब आपके पास प्याज बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ है, अब आप इसको महंगे रेट पर इसको बेचना स्टार्ट करोगे। यही सेम काम होता है लेवल्स का, यही सेम काम होता है बैंक निफ्टी, निफ्टी या किसी भी स्टॉक के अंदर, यही सेम काम होता है शेयर मार्केट के अंदर। जानते हो होता क्या है, मार्केट के अंदर कोई भी लेवल जहां पर लोगों को लगता है कि यार यहां पर अगर इसको मार्केट क्रॉस कर देना तो मैं बाइंग करूंगा, और मार्केट वहीं पर उसको क्रॉस करता है। क्रॉस करने के बाद आपको और हमको क्या लगता है कि वाह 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 मार्केट तो यार इसको क्रॉस कर दी, अब चलो यहाँ पर हम बाई कर लेते हैं। होता क्या है कि आपने 50 का कोई भाव बाई किया, वो आपको 50 से 55 का दिखाएगा, लेकिन उसके ही एक घंटे बाद या एक दिन बाद वो 30 रुपये तक पहुंच जाएगा। तो इन पर्टिकुलर चीज़ को समझने के लिए हम लोग को इंपॉर्टेंस ऑफ लेवल पता होना चाहिए। इस स्मार्ट मनी को समझने के लिए हमें इंपॉर्टेंस ऑफ लेवल पता होना चाहिए। तीसरी चीज़ क्या है कि लेवल्स के दौरान जब आप ट्रेड करते हो, चाहे आप ऑप्शंस ट्रेड कर रहे हो, चाहे आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हो, चाहे आप पोजिशनल ट्रेड कर रहे हो, चाहे आप स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हो, तो आपको एक मार्केट की ना स्ट्रेंथ पता चलती है। मार्केट की स्ट्रेंथ इसलिए कि भैया मैं अगर यहाँ पर लेवल्स के साथ प्ले कर रहा हूँ तो कभी-कभार मार्केट नीचे जा रहा है तो मुझे एक होप मिल रहा है, एक मेरा कन्विक्शन है कि चलो यार मेरा जो प्रीवियस डे का बायर है या प्रीवियस डे का सेलर है वो मेरे स्टॉप लॉस को बचा लेगा। तो लेवल्स बनाना मैं आपको सिखाऊंगा, लेकिन उसके पहले कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है लेवल्स के अंदर, उसको समझने की पूरी कोशिश यहाँ पर करते हैं। तो फ्रॉम वेरी फर्स्ट मैं आपको पहली चीज़ यहाँ पर बताने वाला हूँ, दैट इज़ कि भाई मार्केट के अंदर ओआई क्या होता है। ठीक है, ये हम लोग पहले सीखते हैं कि ओआई क्या होता है, उसके बाद ही आपको लेवल समझ में आएंगे। तो देखो ओआई का क्या मतलब होता है। बेसिकली ओआई एक पिक्चर है। जैसे मान लो मार्केट में मैंने बोला कि ये मार्केट का हाई है, ये मार्केट का लो है, ठीक है। मान लो ये डे टाइम फ्रेम पर है या बहुत पुराने दिन का है, और मार्केट ने क्या किया दोस्त, लो से मार्केट यहाँ स्टार्ट करना शुरू हुआ। तो ऐसा है नहीं कि अगर मान लो कहीं आपका मार्केट लो से स्टार्ट कर रहा है और तुरंत आज हाई पर पहुंच जाएगा। मार्केट के अंदर दो पार्टिसिपेंट्स हैं, एक है सेलर, एक है बायर, ठीक है, ये दो चीज़ आप समझना। अब क्या करेगा, जो टॉप का पॉइंट है यहाँ पर जो सेलर है उसकी निगाह रहेगी यार कि कहीं पर मार्केट को वीक करने की कोशिश की जाए, तो वो सोचेगा कि यार चलो एक लेवल इसको पकड़ लेते हैं, यहाँ पर हम पूरा का पूरा पुश करते हैं, मे बी यहाँ पर मार्केट हमारा रेजिस्टेंस खाने लगे और मे बी यहाँ पर मार्केट का हम एक डाउन ट्रेंड करवा दें। तो जब यहाँ पर मार्केट के अंदर जो सेलर आएगा वो यहाँ पर या तो कॉल को शॉर्ट करने की कोशिश करने लगेगा या यहाँ पर पुट को बाई करने की कोशिश करेगा। तो अगर वो ये काम करने में सफल रहा, बायर मान लो हार मान गए और मार्केट यहाँ से नीचे आने लगा सच में, तो यहाँ पर जो लेवल हो जाएगा इसमें ओआई शॉर्टिंग पोजीशन की ज़्यादा बैठ जाएगी। किसकी किसकी बैठेगी शॉर्टिंग, किसका कॉल शॉर्टिंग ज़्यादा हो जाएगा इस पर्टिकुलर लेवल पर। तो जब अगली बार आप ट्रेड करोगे, यानी मान लो यहाँ से नीचे आया फिर आप आधे एक घंटे बाद जा रहे हो, तो आप अगर मान लो यहाँ पर फिर बायर ने देखा कि यार बहुत नीचे आ गया, अब चलो बायर इसको पुश करते हैं, तो यहाँ पर बायर अपना खुद का एक टेरिटरी बनाएंगे कि नहीं यार मेरे को यहाँ से मार्केट को उठाना है किसी भी हाल में। तो मार्केट के अंदर बायर क्या करेंगे, यहाँ से पुश आउट करना स्टार्ट करेंगे कि नहीं अब तो मेरे को मार्केट को उठाना है। तो मान के चलो यहाँ पर बायर उठाया, यहाँ पर सेलर पुश किया, तो ये जो लेवल हो गया इसको कह दिया आपने नीचे से ऊपर आने के वक्त रेजिस्टेंस हो गया। इसको क्या कर दिया आपने, इसको कह दिया मार्केट यहाँ पर होल्ड कर रहा है, सपोर्ट दे रहा है, तो सपोर्ट हो गया। अब इन लेवल्स के बीच में ही आपकी पूरी की पूरी कहानी लिखी जाएगी। तो अब जो लेवल्स हैं वो लेवल्स कैसे होते हैं, वो लेवल्स हो जाते हैं, एक होता है वेरी स्ट्रॉन्ग लेवल, एक होता है मीडियम लेवल, एक होता है इजी लेवल। अब समझो स्ट्रॉन्ग लेवल किसको बोला जाता है, स्ट्रॉन्ग लेवल उनको बोला जाता है जो डे टाइम फ्रेम पर, डे टाइम फ्रेम पर आपका काफ़ी बार रिजेक्शन या सपोर्ट दिखाए हों, ठीक है। मीडियम टाइम फ्रेम हो गया, एक घंटे के टाइम फ्रेम पे या दो घंटे के टाइम फ्रेम पे जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस और सपोर्ट दिखाए हों। इजी क्या हो गया, जो इंट्राडे ट्रेडर, जैसे हम आप लोग यूज करते हैं इंट्राडे ट्रेडर, वो क्या करते हैं पंद्रह मिनट या पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस मार्केट दिखाया हो। तो तीन तरीके के लेवल्स आपको बनाने पड़ेंगे, हमेशा याद रखिए स्ट्रॉन्ग, मीडियम, इजी, ये तीन लेवल्स ही हैं मार्केट का सारा का सारा गेम बदलने वाले, सारा का सारा गेम समझाने वाले। दोस्तों अब इन लेवल्स को निकालने के लिए क्या-क्या तरीके यूज किए जाते हैं शेयर मार्केट के दिग्गजों द्वारा, आइए उनको समझते हैं। तो लेवल्स निकालने की देखिए वैसे तो बहुत सारी टेंडेंसी चली आ रही है, बहुत सारे तरीके चले आ रहे हैं। जैसे सबसे पहले 52 वीक के हाई लो को समझा जाता है। अगर आप स्टॉक मार्केट के अंदर ट्रेड कर रहे हैं तो आपके लिए ये बहुत नया टर्म नहीं होगा। दूसरी चीज़ है कि पिवट पॉइंट्स का यूज किया जाता है, या तो आप पिवट्स पॉइंट्स लगाकर यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस मार्क कर सकते हैं। तीसरी चीज़ है कि यहाँ पर ईएमए यूज किया जाता है, जैसे 20, 50, 100 और 200 ईएमए। ईएमए मतलब होता है दोस्तों एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। आगे सीरीज में आपको एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस के बारे में पता चलता रहेगा। चौथा हो जाता है कि बेसिक आप चार्ट के सेटअप्स को देखकर, चार्ट के एक्यूमुलेशन जोन को देखकर, डिस्ट्रीब्यूशन जोन को देखकर, सेलिंग जोन को देखकर, बाइंग जोन को देखकर, प्रीवियस जो जो जोन आपके बने हुए हैं उनको देखकर आप यहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस या लेवल्स को मार्क आउट कर देते हैं। लेकिन आज मैं आपको जो पढ़ाने वाला हूँ, जो समझाने वाला हूँ ना दोस्तों, वो थोड़ा इससे हटके है। क्यों? क्योंकि ये जो लेवल्स आप समझते हो, आपको क्या लगता है कि भैया लेवल्स का मतलब होता है एक लाइन, अगर लाइन के ऊपर निकल गया तो रेजिस्टेंस का ब्रेक हो गया तो मैं यहाँ पर कॉल खरीद लूँगा, ठीक। या रेजिस्ट सपोर्ट का कोई ब्रेक हो गया तो मैं यहाँ पर पुट खरीद लूँगा। और आप में से बहुत सारे लोग जो यहाँ पर ट्रेडिंग करते होंगे वो इस बात से भली भांति वाकिफ है कि मार्केट के अंदर दिन में अगर 70 ब्रेकआउट हो रहा है तो उसमें से 50 ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन फेक होंगे, यानी वो किसी काम के नहीं होंगे। मैं आपको बताता रहा हूँ, मैंने शुरू में आपको क्या बताया कि आप मजबूर हो जाएंगे वीडियो का कंटेंट देखकर लाइक और कमेंट करने के लिए, क्योंकि मैं अपनी पूरी ईमानदारी के साथ आपको समझाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। आज मैं आपको जो तरीका दूंगा दोस्तों, उस तरीके से आप लेवल्स की अच्छी तरीके से एनालिसिस करोगे और आपको मैं यहाँ पर समझाऊंगा कि लेवल्स बनाने के बाद उन पर ट्रेड कैसे करते। लेवल्स तो आप बना लोगे, लेवल्स तो आपको मैं समझा दूंगा पाँच मिनट में, मैं कह रहा हूँ, मैं गारंटी ले रहा हूँ पाँच मिनट में लेवल्स बना दोगे दोस्तों, लेकिन लेवल्स के ऊपर ट्रेड कैसे ले, वो असली प्रिंसिपल कौन सिखाएगा, वो आपका भाई सिखा रहा है। तो चलिए इंट्राडे ट्रेडर की परेशानी को हल करते हैं। चलिए लेवल्स को बनाना सीखते हैं। मैं यहाँ पर बैंक निफ्टी से शुरुआत करूंगा और सबसे पहले जैसा मैंने बोला कि आपको पहले डे टाइम फ्रेम को यहाँ पर चूज कर लेना है। डे टाइम फ्रेम को चूज करने के बाद को आपको वो लेवल पकड़ना है जहां पर मार्केट बार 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 वहां से बाउंस बैक कर रहा है या रेजिस्टेंस ले रहा है। तो मुझे क्लियर यहां पर समझ में आ रहा है कि सौरभ भाई यहां पर एक लेवल तो मुझे दिख रहा है जहां से मार्केट बार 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 क्या कर रहा है, बाउंस कर रहा है। तो क्या मैं एक लाइन ड्रॉ कर दूं और ये लाइन मेरे लिए एक लेवल का काम करेगा? बिल्कुल करेगा, लेकिन ट्रेड आप नहीं कर पाओगे। मेरा मकसद यह है कि आपको ये चीज़ समझाना कि लेवल्स बनाने के लिए क्या है। आपने देखा कि यार सौरभ भाई बार बार मार्केट यहाँ से क्या कर रहा है, अप ट्रेंड कंटिन्यू कर रहा है, ये मेरा सपोर्ट हो गया। सेकंड चीज़ क्या हो गया कि ये मेरा रेजिस्टेंस हो गया, ये रेजिस्टेंस हो गया। तो ये मैंने डे टाइम फ्रेम पे अच्छी खासी एनालिसिस कर ली। इंट्राडे टाइम फ्रेम पर पंद्रह मिनट के अंदर एनालिसिस कैसे करेंगे, पहले तो ओपन हाई मार्क कर देंगे प्रीवियस कैंडल का, उसके बाद उसके अंदर जो स्विंग है उसको कंसिडर करेंगे। तो सबसे पहले लेवल्स कैसे बनाना है उसको समझ लीजिए। जैसे डे टाइम फ्रेम पे मैंने बिगर रेजिस्टेंस का पिक्चर आपको मार्क कर दिया और जो पुरानी कैंडल आपकी बनी होती है उसका आप सपो ये हो गया लो, और अगेन आपको क्या करना होगा, इसका ये हाई मार्क आपने कर दिया। लो भैया जी, ये आपका छोटा सा प्यारा सा नन्ना सा अभी के लिए क्या बन गया, ये बन गया रेजिस्टेंस ऊपर, नीचे वाला बन गया आपका सपोर्ट। ये हो गया आपका सिंपल सा। अब आप क्या करोगे, आप चले जाओगे यहाँ पर पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया कि एक एक चीज़ को आपको ऐसे ध्यान से समझना है। अब आपको यहाँ पर क्या करना होगा, स्विंग कंसिडर करने होंगे। तो देखो यहाँ पर आऊँ मैं तो ये मेरा एक रेजिस्टेंस स्विंग है, ठीक है। दूसरा मेरे पास जो रेजिस्टेंस स्विंग है दोस्तों वो ये है मेरे पास एक रेजिस्टेंस स्विंग, ठीक है। अच्छा, ये मेरे लिए रेजिस्टेंस हो गया है, यानी अगर मान लो कल मार्केट यहाँ कहीं ओपन होता है, ठीक, यहाँ कहीं ओपन होने के बाद मार्केट ऊपर निकलता है और यहाँ पर फिर से मार्केट एक डोजी कैंडल या हैमर कैंडल बनाता है, तो फिर से यहाँ पर मैं एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी खोज सकता हूँ, यानी पुट खरीद सकता हूँ। ये हो गया सिंपल सा बात।
अच्छा जी, दूसरी क्या चीज़ हो गई? दूसरी चीज़ हो गई कि सपोर्ट कहाँ है, तो मार्केट के अंदर एक सपोर्ट ये है, ठीक है, दूसरा एक सपोर्ट मार्केट यहाँ पर बनाया है। तो अगर कल को मार्केट नीचे गिरता है तो यहाँ पर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। लेकिन आपको जो ट्रेड करना है वो किस बेसिस पर करना है उसके बारे में कोई तो कुछ आपको बताता नहीं। उसके लिए ही होता है दोस्तों एरिया, लेवल्स एरिया। उसको मैं एक नाम देता हूं, उसका नाम क्या होता है दोस्तों? उसका नाम होता है लेवल्स एरिया। यहां पर ध्यान से देखिए, मैं उसको बोलता हूं लेवल्स एरिया। अब एरिया क्या होता है? सपोज करो मार्केट का ये एक पहला वीक है, दूसरा कैंडल यहाँ है, तीसरा कैंडल यहाँ है, चौथा कैंडल यहाँ है और मार्केट यहीं से कंटिन्यू ऊपर चला गया। तो मैं इस एरिया को कंसीडर करता हूँ और एरिया के आसपास आपको आकर छोटी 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 क्वांटिटीज़ के अंदर बाई सेल करना होता है। तो देखो कैसे किया जाता है वो चीज़ समझो। मैं फिर से वापस आ जाता हूँ दोस्तों डे टाइम फ्रेम पे। मैंने डे टाइम फ्रेम पे कर दिया। मैं यहाँ पर सारी चीज़ों को मैं मिटा रहा हूँ और मैं आपको अपनी एनालिसिस बता रहा हूँ जो मैं यूज करता हूँ, मैं कैसे ट्रेड करता हूँ। अब मेरे को यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है कि भाई ये जो एक पूरा फंडामेंटली ये जो जोन है ना, ये जो लेवल एरिया है, ये मेरे लिए काम करेगा। किसके वजह से? ये मेरे लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम करेगा। तो मेरे लिए ये एक लेवल हो गया। दूसरा मुझे क्या दिख रहा है कि मार्केट के यार ये वाला जो पॉइंट है ना, ये बड़ा एक तगड़ा रेजिस्टेंस है। अब आप समझो, जब आप एक लाइन ड्रॉ करते हो तो आप इस चीज़ को भूल जाते हो, लेकिन जब आप लेवल ड्रॉ करते हो ना, तब आपको ये जो पर्टिकुलर ये है ना, ये आपको किस किस चीज़ से बचाता है। एक तो देखो, जब आपके अंदर लेवल्स क्लियर रहेंगे, एरिया क्लियर रहेगी, तो आप ये पूरे के पूरे ट्रैप जोन में नहीं फंसोगे। एक तो आप ओवर ट्रेड नहीं करोगे, क्योंकि आपको दिख रहा है यार कि यहाँ पर कॉल तो लिया नहीं जा सकता क्योंकि जस्ट उसके ऊपर एक रेजिस्टेंस है, तो ना आप पुट लोगे क्योंकि उसके जस्ट नीचे एक सपोर्ट है। तो मैं हमेशा आपको ये कहता हूँ कि लेवल्स बनाने के पहले आप इन सारी चीज़ों का ध्यान रखो। अब 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे मैं किस तरीके से काम करूंगा, मैं हमेशा 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे कोशिश करता हूं कि मुझे लेवल्स मिले। देखो बहुत प्यारा लेवल यहाँ पर मैं ड्रॉ करूंगा। सिंपल उठूंगा मैं मॉर्निंग में, सबसे पहले ये मेरा रेजिस्टेंस हो गया चालीस पॉइंट पचास पॉइंट, जहां पर मार्केट बंद हुआ या जहां पर मार्केट का टॉप बना हुआ वहां से 40 ऊपर 40 नीचे कर लो, ठीक। ये हो गया मेरे लिए रेजिस्टेंस। दूसरा हो गया मेरे लिए ये एक मेजर रेजिस्टेंस हो गया। देखो मैं कैसे प्यारे से कैंडल को यहाँ पर कंक्लूड कर रहा हूँ। देख रहे हो आप कि मार्केट कल को मान लो यहाँ खुले यहाँ खुले यहाँ जाए तो इस पूरे एरिया में बाई करने का नहीं सोचूंगा। हाँ, अगर इस एरिया को क्रॉस करके मार्केट ऊपर जाके रिटेस्ट करके ऊपर निकलेगा तो मैं बाई का सोचूंगा। ये छोटी छोटी चीजें आपको ट्रेडर बनाएगी, याद रखिएगा। मैं हर हर बार आपको क्या कहता हूं, मैं तो हर चीज नहीं वीडियो में दे पाता हूं क्योंकि समय का बहुत अभाव होता है, लेकिन मेरे दिल से निकलने वाली एक एक चीज आप कैच करो। उसके बाद मैं सपोर्ट कैसे कंसिडरेबल में बनाऊंगा, ये पूरा लाइन मेरे लिए सपोर्ट है। देखो कितने प्यारे ढंग से आपका दिन काम का हो गया। अब देखो आपके लिए मैटर सॉर्टेड है। मैटर सॉर्टेड क्या है, कल अगर मार्केट इसको होल्ड नहीं कर पाया पुट जाएगा, कल होल्ड कर लिया तो कॉल जाएगा। इससे ज्यादा क्या लोगे भाई, इतना सिंप्लीफाइड वर्जन में मैंने आपको लेवल्स ड्रॉ करना बता दिया।
और अब बात आ जाती है कि सौरभ भाई स्मार्ट मनी वाला लेवल कहाँ कहाँ है, स्मार्ट मनी वाला लेवल कहाँ कहाँ है वो समझाओ। स्मार्ट मनी वाला लेवल कहाँ कहाँ होता है दोस्तों? लॉन्गर टाइम फ्रेम पे मार्केट जहां बहुत लंबा रैली करने के बाद उठा या गिरा उसको स्मार्ट मनी लेवल्स कहते हैं। जैसे यहां पर देखो आप, ये लॉन्गर टाइम फ्रेम पे अभी मार्केट के अंदर ये स्मार्ट मनी का रेंज है, ठीक है, और ये स्मार्ट मनी का रेंज है, ठीक है। यहाँ पर बड़े-बड़े प्लेयर के पैसे हैं। ये जो रेजिस्टेंस जोन है ये स्मार्ट मनी वालों का रेजिस्टेंस जोन है, ये जो रेजिस्टेंस जोन है। अब मार्केट क्या करता है, अगर सपोज करो मार्केट यहाँ से गिरता हुआ यहाँ आता है ना, तो हम यहाँ पर खाली बाइंग का सोचेंगे, सेलिंग का नहीं दोस्तों। और यहाँ तक का टारगेट या थोड़ा और नीचे का टारगेट कहीं का भी। तो ये स्मार्ट मनी के लेवल्स आप केवल चार्ट में तब पा सकते हो जब मार्केट के अंदर बहुत बड़े इस तरीके के एक्युमुलेशन या डिस्ट्रीब्यूशन जोन हो। बाकी मेरी पूरी कोशिश थी कि मैं आपको यहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें दे पाऊँ। अभी आपको वीडियो कैसी लगी दोस्तों वो बताइएगा, अगला कौन से पार्ट पर आप वीडियो चाहते हैं वो बताइएगा। मैं हमेशा आपको सतर्क करता हूँ कि कमेंट के रिप्लाई को मत देखा करें। आपका सिंपल सा फंडा है, आपको कुछ भी IITian Trader के बारे में जानना है, कोर्सेज के बारे में जानना है, कोई भी बंदा आपको कहे मैं IITian Trader का कोर्स दे रहा हूँ या IITian Trader के ग्रुप में जुड़ने के लिए इतना पैसा मेरे व्हाट्सअप करो, मुझे फ़ोन पे करो, मुझे गूगल पे करो, से नो। कमेंट का रिप्लाई कभी मत किया करिए। वो सारे के सारे फ्रॉड हैं, फेक हैं। वो जो Telegram पे आप लोगों से पैसा मांगते हैं वो सारे के सारे फेक और फ्रॉड हैं। आपको कुछ भी जानकारी चाहिए, नई चीज़ चाहिए, पुरानी चीज़ चाहिए, सब यहाँ पर मिलेगा IITian Trader dot in पे। हमारा एक ही Telegram है, IITian Telegram, IITian Trader official, जिसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। कृपया लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहीं से ज्वाइन करें। Thank you, have a great day.